ओम शांती, 11 फरवरी 2023 के इश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा तुम ब्राह्मन कुल भूशनों को सदा यह स्मृती रहनी चाहिए कि हम स्वदर्शन चक्रधारी अथ्वा राज रिशी हैं, हम ऐसी राजाई के लिए पुरु यतीत होंगे, तुम्हारी बुद्धी में स्वदर्शन चक्र साई रूप से फिरता रहे, तो माया का वार नहीं हो सकता, अगर माया पर जीत पानी है, तो इसका इलाज है, योग में रहो, माया तुम्हारा बुद्धी योग भी तोड़ेगी, प्रंतु पुरुशार्थ कर योग में जरूर रहना है, जो योग में रहेंगे, उनकी आयू बढ़ेगी, ज्यादा दिन तक यहां रहेंगे, तो कमाई भी जास्ती कर सकेंगे, तुम्हारी यह जीवन बड़ी दुरलब है, पुरुशार्थ करने का यही थोड़ा सा समय है, फिर चांस नहीं मिलेगा, त तो कभी ऐसे नहीं कहना चाहिए, कि विनाश जल्दी हो, और हम स्वर्ग में जाएं, वास्तों में जिनको माया बहुत तंग करती है, या बड़ा कर्म भोग है, उनसे छूटना चाहते हैं, इसलिए सोचते हैं, विनाश जल्दी हो, बाप तुम बच्चों को ललकार करके कह बच्चे, बेहद का वड़सा लेना है, तो श्रीमत पर चल, पूरा पुर्शार्थ करो, इसमें गफलत व बहाना मत करो, और लास्ट में बाबा ने कहा, जैसे बाप कल्यान करी है, ऐसे बच्चों को भी बाप समान कल्यान करी बनना है, सर्विस में कभी ठकना नहीं है, बा अगर कोई कर्म बंधन है, तो योग में रहे, उसे भी काटना है, याद में रहने से सब कर्म बंधन कटते जाएंगे, और फिर आधा कल्प तुम विकर्मों से छूट जाएंगे, और अब सुनते हैं महबाक्यों को विस्तार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, सदा अपने को राज रिशी समझ कर चलो, तो तुम्हारे सब दिन सुख से बीतेंगे, माया के घुटके से बचे रहेंगे, प्रश्न, कौन सा चांस तुम्हें अभी है, फिर नहीं मिलेगा, उत्तर, अभी थोड़ा समय है, जिसमें पुरुशार्थ कर पढ़ाई से उच्च पद पा सक फिर यह चांस नहीं मिलेगा, यह जीवन बड़ा दुरलब है, इसलिए कभी यह ख्याल नहीं आना चाहिए कि जल्दी मरें तो छूटे, यह ख्याल उन्हें आता जिन्हें माया तंग करती है, या कर्म भोग है, तुम्हें तो बाप की याद से माया जीत बनना है, गीत धीर धीरस धर मनवा, धीरस धर, तेरे सुक के दिन आये के आये, ओम शांती, बच्चों ने गीत सुना, किसने कहा और किसने सुना, बेहद के बाप ने कहा, और सभी सेंटर्स के बच्चों ने सुना, देखो, बाप का बुद्धियोग सभी बच्चों की तरफ जाता है, सभी सेंटर्स के जो भी ब्राह्मन कुलभूशन वस्वदर्शन चक्रधारी अथ्वा राज रिशी बच्चे हैं, उन बच्चों को यह भी स्मृती में रहना चाहिए, कि हम राज रिशी हैं, राजाई के लिए पुरुशार्थ कर रहे हैं, जिस राज्ये में देखो, तो स अध़ेव सुख के दिन व्यतीत होते हैं, कलियुग में तो सुख के दिन बीतते ही नहीं, तुम जो राज रिशी हो, तुम्हारे भी सुख के दिन यहां बीतने चाहिए, अगर बच्चे अपने को राज रिशी समझ से हैं, और निश्चे अटल अडोल कायम हैं, तो नहीं तो घड़ी घड़ी भूल जाने से माया के घुटके बहुत आते हैं। बच्चे जानते हैं कि हम बाप से राज योग सीख सदा सुख का वर्षा ले रहे हैं। अथ्वा नर से नाराइन बन रहे हैं। सो तो सिवाई परमपिता परमात्म के कोई बना न सके। परमपिता परमात्म जब कहा जाता हैं तो किसी साकार वा अकार की तरफ बुद्धी नहीं जाती हैं। निराकार बाप को ही याद करते हैं। बाप धीरस देते हैं बच्चे बाकी थोड़े रोज हैं। यह कलियुग नर्क बदल स्वर्ग होगा। हेविन की सापना हेल का विनाश तो गाया हुआ है। भगवान स्वियम बैठ राज-योग सिखलाते हैं। कोई भी मनुश्य चाहे हेल का चाहे हेविन का हो राज-योग सिखला न सके। बच्चे जानते हैं, हम ब्रह्मा मुख वन्षावली ब्रहमन कुल भूशन ही स्वदर्शन चक्र धारी हैं। हम आत्माओं को स्रिष्टी चक्र की नौलेज हैं, देवताईं यह नहीं जानते। स्वदर्शन चक्र श्रीक्रेश्न को वविश्न को क्यों दिया है? क्योंकि तुम ब्रहमन अभी संपुरन नहीं बने हो, नीचे उपर होते रहते हो, यह स्वदर्शन चक्र निशानी है फाइनल की, आज तुम स्वदर्शन चक्र फिराते हो, कल माया से हार खाकर गिर पढ़ते हो, तो तुमको अलंकार कैसे दे सकते? स्वदर्शन चक्र तो साई चाहिए, इसलिए विश्नु को दिखाते हैं, यह बहुत गुहिये बाते हैं, जहां भी विश्नु का मंदिर हो, कोई भी स्वदर्शन चक्र धारी का मंदिर हो, वहां जाकर तुम समझा सकते हो, श्री कृष्न को भी स्वदर्शन चक्र देते है राधे कृष्ण युगल के चित्र में स्वदर्शन चक्र नहीं देते हैं। सत्युग से तो सीड़ी नीचे उतरनी होती है। वहाँ यह ग्यान होता नहीं। वहाँ यह मालूम होता तो तुम राजाई कर ना सको। यही चिंता लग जाए। तो अब बाप बच्चों को धीरस देते हैं कि घबराओ मत। माया पर जीत पानी है। माया के तुफान आएंगे जरूर, विग्न पढ़ेंगे, इसका इलाज है योग में रहो। माया योग भी तोड़ेगी, प्रन्तु पुरुशार्त कर योग में रहना है। जो योग में रहेंगे तो उनकी आयू भी बढ़ेगी, जितनी आयू बढ़ी होगी उतना अंत तक बाप से योग लगाए वर्सा लेंगे। योग से तंदुरुस्ती को भी ठीक करना है। इसलिए बाप कहते हैं योगी भव, मेरे को निरंतर याद करू। जितना पुरुशार्थ करेंगे, उतना स्वर्ग में प्रालब्द पाएंगे। तो बाप कहते हैं बच्चे, योग में रहो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। बाकी थोड़ा समय हैं। तुम ऐसे नहीं कहेंगे कि विनाश जल्दी हो तो हम स्वर्ग में जाएं। क्योंकि यह जीवन बड़ी दुरलब है। ऐसने कि अभी शरीर छोड़ फिर नया शरीर लेकर पढ़ाई पढ़ सकेंगे। बाल अवस्था में ही होगा तो विनाश आरंब हो जाएगा। बालिक भी नहीं बन सकेगा। क्योंकि इसमें छोटे बड़े सबका विनाश होने वाला है। जल्दी मरे। यह वही कहेंगे जिनको माया बहुत तंग करती है या कोई कर्म भोग है उनसे छुटना चाहते परन्तु यह चांस फिर नहीं मिलेगा। इसलिए पुरशार्थ में जुट जाओ। बाकी तो जब समय आएगा तो ना चाहते भी सबको जाना पड़ेगा। क्योंकि बाप सबको रुहानी यात्रा पर ले जाएगा। ऐसे नहीं सिर्फ 10-20 लाख को ले जाएगा। जैसे पर 10-15 लाख जाते हैं। ये तो आत्म परमात्म का मेला हैं। बाप स्वियम पंडा बनकर लेने आए हैं। इनके पिछाडी तो अंगिनत आत्माएं जाएगी। परन्तु ऐसे भी नहीं सब जल्दी जाएंगे। प्रले हो तो फिर यह भारत खंड ही ना रहे। परन्तु यह भारत अविनाशी खंड है। यहां बहुत रह जाते हैं। फिर सत्योग मे एक ही सुरेवंशी राजधानी सापन होगी। कलि यूग विनाश हो सत्योग सापन होने में बीच का थोड़ा सा यह टाइम मिलता है। इसमें थोड़े रह जाते हैं जो नए सिर अपनी इसको कल्यान कारी युग कहा जाता है। दूसरे संगम को कल्यान कारी नहीं कहेंगे क्योंकि नीचे उतरते जाते हैं। अब संपूरण सुख से संपूरण दुख में आ गए हैं। यह नौलज और किसकी बुद्धी में नहीं है। जो कोई बिरला व्यापारी करे। जैसे हुनर सीखना होता है। यह है मनुष्य को देवता बनाने का हुनर। इस पर ध्यान देना है। बाप रोज अमरित वेले आकर पढ़ाते हैं। तो उस समय बाप के सामने सब सेंटर्स के बच्चे हैं। बाप कहते हैं। मैं तुम सभी बच्चों को याद करता हूँ। इसमें माया मुझे कोई विग्न नहीं डालती है। तुम बच्चे मुझे घड़ी घड़ी भूल जाते हो। माया तुमको विग्न डालती है। कोई कोई लिखते हैं बाबा, हम बच्चों को ना भुलाना, प्रन्तु मैं कभी नहीं भूलत मुझे तो सबको वापिस ले जाना है मैं रोज याद प्यार देता हूँ बच्चों को खजाना भेज देता हूँ सबको ललकार करता रहता हूँ कि बाप की श्रीमत पर बेहद का वर्सा लेने का पुरुशार्थ करो इसमें गफलत वबहाना मत करो कहते हैं कर्म बंधन है यह तो तुम्हारा है बाप क्या करे बाप कहते हैं योग में रहो तो कर्म बंधन कटता जाएगा तुमसे विकर्म नहीं होगे आधा कल्प तुम विकर्मों से छुट जाएंगे फिर उच्च पद पाने के लिए सर्विस भी करनी है मम्मा बाबा कैसे अच्छी रिती समझाते हैं कोई कोई बच्चे भी अच्छी सर्विस करते हैं तुमसे कोई पूछे तुम्हारी एम अब्जेक्ट क्या है तो यह कार्ड हाथ में दे दू उससे सब समझ जाएंगे कि यह किस धंदे में लगे हुए है यह तो बड़े व्यापारी हैं हर एक की रग देखनी है सब से अच्छा है चक्र पर समझाना कैसा भी आदमी हो चक्र को देख कर समझ जाएंगे कि बरोबर यह कलियुग है अब सत्युग आने वाला है क्रिश्चन्स को भी समझा सकते हो कि यह हैल है अब हेविन स्थापन होने वाला है वे तो जरूर हेविनली गौड फादर ही करेगा प्रंतु मनश्यों की बुद्धी ऐसी हो गई है जो अपने को नर्क वासी भी नहीं समझ से है कहते भी हैं फलाना स्वर्ग वासी हुआ तो समझना चाहिए जरूर हम नर्क में हैं अब कलियुग है पुनरजनम भी जरूर कलियुग में ही लेंगे स्वर्ग है कहां बाबा तो कहते हैं शम्शान में जाकर समझाओ प्रंतु बच्चे जट ठक जाते हैं समझाना चाहिए अभी तो कलियुग है अगर स्वर्ग में पुनरजनम लेना चाहते हो तो आकर समझो हम भी पुरुशार्थ कर रहे हैं जो फिर नर्क रहेगा ही नहीं स्वर्ग में चलना है वहाँ विश नहीं मिलेगा उसको यहाँ ही छोड़ना पड़ेगा कैसे यह बाबा युक्तियां बताते हैं नेपाल में विजे अस्टमी के दिन छोटे बड़े सब शिकार करते हैं तुमको भी सबको समझाना है घर घर में शिव का और लक्ष्मिनारेन का चित्र जरूर रखना है नौकरों को मिस्त्रियों को भी समझाना है कि मौत सामने खड़ा है बाब को याद करो तो वर्षा मिल जाएगा बाब सभी की मनोकामना स्वर्ग के लिए पूरी करते हैं योग लगाने से बाब साक्षतकार भी करा सकते हैं बाब है ही कल्यान करी तो बच्चों को भी ऐसा कल्यान करी बनना है गरीब ही अपना कल्यान करते हैं, साहुकार मुश्किल ही करते हैं, सन्यासी भी जो नामी गरामी हैं वे अंत में आएंगे, अब बहुत करके गरीब साधारन ही ग्यान लेते हैं, बाबा भी साधारन तन में आता है, गरीब में नहीं, अगर यह भी गरीब होता तो कुछ कर नह साधारन ही हो जो बली भी चड़े और इतने सब की परवरिश भी होती रहे। इनके साथ साथ और भी बहुत बली चड़कर वारिस बन जाएं। धारना के लिए मुख्ये सार पहली पॉइंट बाप ने जो मनुश्यों को देवता बनाने का हुनर सिखाया है उसमें ही लगना है। पदमा पदम भाग्येशाली भव स्रेश्ट कर्मधारी बन उची तकदीर बनाने वाले पदमा पदम भाग्येशाली भव जिसके जितने स्रेष्ट कर्म है उसकी तकदीर की लकीर उतनी लंबी और स्पष्ट है तकदीर बनाने का साधन है ही स्रेष्ट कर्म तो स्रेष्ट कर्म धारी बनो और पदमापदम भाग्येशाली की तकदीर प्राप्त करो लेकिन स्रेष्ट कर्म का आधार है स्रेष्ट स्मृति स्रेष्ट ते स्रेष्ट बाप की स्मृती में रहने से ही स्रेष्ट कर्म होंगे। इसलिए जितना चाहो उतना लंबी भाग्ये की लकीर खीचलो। इस एक जनम में अनेक जनमों की तकदीर बन सकती है। स्लोगन अपने संतुष्टता की पर्सनलिटी दवारा अनेकों को संतुष्ट करना ही संतुष्ट मनी बनना है। और अब मातेश्वरी जी के अनमोल महवाक्ये। यह जो मनुष्य गीत गाते हैं ओ गीता के भगवान अपना वचन निभाने आ जाओ। अब वो स्व्यम गीता का भगवान अपना कल्प पहले वाला वचन पालन करने के लिए आया है और कहते हैं हे बच्चे जब भारत पर अती धर्म गलानी होती है तब मैं इसी समय अपना अंजाम पालन करने वाइदा निभाने के लिए अवश्य आता हूं। अब मेरे आने का यह मतलब नहीं कि मैं कोई युगे युगे आता हूं। सभी युगों में तो कोई धर्म गलानी नहीं होती धर्म गलानी होती ही है कल्युग में। तो मानो परमात्मा कल्यूग के समय आता है और कल्यूग फिर कल्प कल्प आता है तो मानो मैं कल्प कल्प आता हूँ कल्प में फिर चार युग हैं इसको ही कल्प कहते हैं आधा कल्प सत्युग त्रेता में सतो गुण सतो प्रधान है वहां परमात्मा की आने की कोई जरूरत नहीं और फिर तीसरा द्वापर युग से तो फिर दूसरे धर्मों की शुरुवात है उस समय भी अती धर्म गलानी नहीं है इस सिद्ध है कि परमात्मा तीनों युगों में तो आता ही नहीं है बाकी रहा कलियुग उसके अंत में अती धर्म गलानी होती है उसी समय परमात्मा आये अधर्म विनाश कर सत धर्म की सापना करता है अगर द्वापर में आया हुआ होता तो फिर द्वापर के बाद तो अब सत्युग होना चाहिए फिर कलियुक क्यों ऐसे तो नहीं कहेंगे कि परमात्मा ने घोर कलियुक की सापना की अब यह बात तो नहीं हो सकती इसलिए परमात्मा कहते हैं मैं एक हूँ और एक ही बार आकर अधर्म का कलियुक का विनाश कर सत्युक की सापना करता हूँ तो मेरे आने का समय संगम युग है मनुष्य आत्माओं की किस्मत बनाने वाला और किस्मत बिगाडने वाला कौन है हम ऐसे नहीं कहेंगे कि किस्मत बनाने वाला बिगाडने वाला वही परमात्मा है बाकि यह जरूर है कि किस्मत को बनाने वाला परमात्मा है और किस्मत को बिगाडने वाला खुद मनुष्य है अब यह किस्मत बने कैसे और फिर गिरे कैसे इस पर समझाया जाता है बिगडी हुई तकदीर को बना लेते हैं। अब जब हम बिगडी हुई तकदीर कहते हैं तो इसे साबित है कोई समय अपनी तकदीर बनी हुई थी जो फिर बिगड गई है। अब वही फिर बिगडी तकदीर को परमात्मा खुद आकर बनाते हैं। अब कोई कहे परमात्मा खुद तो निराकार है वो तकदीर को कैसे बनाएगा। इस पर समझाया जाता है निराकार परमात्मा कैसे अपने साकार ब्रह्मातन दवारा अविनाशी नौलेश दवारा हमार बिगड़ी हुई तकदीर को बनाते हैं अब यह नौलिस देना परमात्मा का काम है बाकी मनुष्य आत्माएं एक दो की तकदीर को नहीं जगा सकती हैं तकदीर को जगाने वाला एक ही परमात्मा है तभी तो उन्हों का यादगार मंदिर कायम है अच्छा और अब यह है एक बहुत अच्छी वीडियो भी जरूर देखे